नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो हम कर रहे हैं current affairs in four minute series. आज का डेट है 22 फेब। जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हमारे एग्जामिनेशन में जिसका आने के चांसेस है उसको हम लोग अभी रिवाइज करेंगे जल्दी से इन फोर मिनट। तो सबसे पहला आज का डेट है 22 फेब और जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो न्यूज़ है वो ये है कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी इनॉग्रेट किया है गोवर्धन प्लांट को इंदौर में, और ये एशिया का सबसे बिगेस्ट बायो सीएनजी प्लांट है। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूरे एशिया में इंडिया का इंडिया का बायो सीएनजी को टॉप पे रखा गया है और इसका जो सेटअप चार्ज था वो 150 करोड़ था। तो ये हो गया पहला। और इसमें बेसिकली आपको आएगा कि कहाँ पे, किस स्टेट में या किस जगह पे इसको इनॉग्रेट किया है, एशिया में कितनी रैंकिंग है, तो टॉप ही है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि ministry of agriculture and film ये क्या है, फैमिली वेलफेयर के द्वारा अभी एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है, मेरी पॉलिसी मेरी हाथ। इसमें क्या होगा कि इसमें डोर स्टेप डिलीवरी करेंगे, जो भी इंश्योरेंस पॉलिसीज़ है फार्मर्स लोगों के लिए उनको डोर स्टेप डिलीवरी मिलेगी, सो that कि ये जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है उनके अंडर उन लोगों को लेके आया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये एक रिपोर्ट है डेलॉइट 2022 कार्बन डाइऑक्साइड की सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट है ये, और इसमें report the disconnect between ambition and impact. तो हर कंट्री को ये टारगेट रखना है ना कार्बन इमिशन का, तो उसी के बेसिस पे क्या एम्बिशन है और क्या क्या कर रहे हैं, उनका एक्शन क्या रहता है, उसके बेसिस पे इसको बनाया गया है। ठीक है, तो इंडिया का जो रैंक है अभी वो फिफ्थ है, तो इंडिया का रैंकिंग कहीं पे भी अगर इशू करा जा रहा है तो वो हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। प्लस मेंस में अगर आंसर लिखते हैं पॉल्यूशन या फिर कार्बन एमिशन भी कोई क्वेश्चन आता है तो ये आप वहाँ पे डाल देंगे तो बहुत इफेक्टिव हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि हुरून रिपोर्ट मतलब अभी आया है, और इसमें क्या होता है तो इसमें नंबर ऑफ मिलियनेयर्स जो होते हैं उस, उनकी रिपोर्टिंग की जाती है। तो अभी क्या हुआ है कि मतलब इंडिया का जो रिपोर्ट है, इंडिया इंडिया के बारे में जो इंडिया का जो स्टेटस है वो है कि इंडिया में अभी 2021 में 11% मिलियनेयर्स की ग्रोथ हुई है, और ये अब कितना हो गया तो ये चार लाख अंठावन हज़ार जितने मिलियनेयर्स हो गए। सबसे ज़्यादा मिलियनेयर्स आपको मिलेंगे मुंबई में, फिर दिल्ली में, फिर कोलकाता में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि इंडिया का most trusted public sector company limited ये किसको दिया गया है, most trusted public sector unit या कंपनी लिमिटेड, तो ये है कोल इंडिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट है कि बिल गेट्स को अभी मिला है हिलाल पाकिस्तान अवार्ड। तो ये क्या होता है, हिलाल पाकिस्तान जो अवार्ड होता है ये आ, किसी को सोशल सर्विस के लिए दिया जाता है। और बिल गेट्स के बारे में जानते हैं आप लोग कि वो फिलांथ्रोपिस्ट भी हैं और बहुत सारे कंट्री में वो अपना फिलांथ्रोपी प्रोजेक्ट चला रहे हैं और बहुत आ, बहुत जगह बहुत कुछ ये इन्होंने अपना टारगेट को अचीव भी किया है। पाकिस्तान में इन्होंने क्या किया तो पाकिस्तान में इन्होंने पोलियो एडिकेशन में हेल्प किया, तो इसीलिए इनको मिला है Hilal ए पाकिस्तान। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये बुक्स एंड ऑथर्स है। A history of Sriniketan, Rabindranath Tagore's pioneering work in rural construction. तो ये बुक जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है, इसमें यही आ सकता है, तो उमा दास गुप्ता, ठीक है, तो ये ऐसे रिवाइज कर लीजिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि साकिबुल घानी जो है ये इंडिया, सॉरी ये बिहार के रेसिडेंट हैं और ये बिहार करंट अफेयर्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट है कि इन्हों ये फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने ट्रिपल सेंचुरी हिट किया है अपने डेब्यू में, ठीक है। तो ये कौन है? Sakibul Gani. Next important news है, जिम्मी सोनी ने अभी एक बुक को लिखा है जिसका नाम है the founder story of PayPal, तो ये उसकी उनकी स्टोरी के ऊपर ही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि जो विंटर ओलंपिक्स चल रहा था चाइना में वो अभी ओवर हो गया है और उसके जो रिजल्ट्स हैं वो क्या क्या हैं। तो सबसे पहले गोल्ड मेडल्स में सबसे ज़्यादा मिला है नॉर्वे को, जर्मनी को, फिर चाइना को, ठीक है। और ये जो 2026 वाला जो होगा विंटर ओलंपिक्स वो कहाँ होगा? इटली में होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि आ, इंडिया का फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी पार्क जो बन रहा था हिमाचल प्रदेश में वो बन गया है और कहाँ पे बना है? तो मंडी जो जगह है हिमाचल प्रदेश में वहाँ पे बना है। तो यही सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे। अगर आपको इसका हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल का जो भी चैनल के बारे में यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.